तो नमस्कार दोस्तों, आज की जो मैं वीडियो में लेकर गया हूँ ये हमारा बोर्नियो स्कीमेटिक का आगे का टॉपिक होने वाला है। तो आज हम लोग जो इस टॉपिक में सीखने वाले हैं कि हमारे पास जो भी मोबाइल फोन आता है उस मोबाइल फोन के अंदर Supply Line को कैसे ढूंढा जाता है, जिसको हम लोग मोटी भाषा में बोलते हैं Track Checking. Track checking हमारे पास जितने भी रिपेयर करने वाले जो person होते हैं उनको सबसे ज्यादा मोस्टली मोबाइल फोन में प्रॉब्लम ये आती है, अगर उनके पास कोई भी मोबाइल फोन आता है रिपेयर होने के लिए, कि कोई भी एंड्रॉयड बोर्ड आता है, कोई एंड्रॉयड बोर्ड सर दीजिए जरा एक बार, सर अंदर से एंड्रॉयड बोर्ड दीजिए, एक अंदर से एंड्रॉयड बोर्ड दीजिए। तो कोई भी हमारे पास मोबाइल फोन आता है तो उस मोबाइल फोन को रिपेयर होने के लिए मदरबोर्ड के अंदर जो Supply Line है जो होती है वो कहाँ से कनेक्ट होती है, कौन सी लाइन का कनेक्शन कहाँ से होता है, किस पिन पे कितना वोल्टेज जाता है, कौन से पिन से सप्लाई हमारी स्टार्ट होती है, इन सब चीजों को हम बोर्ड में बहुत अच्छे से देख सकते हैं। आज हमारा जो टॉपिक होने वाला है यह बोर्नियो का बोर्नियो का हमारा शायद तीसरा या चौथा पार्ट होगा, समथिंग तीसरा या चौथा पार्ट, चौथा पार्ट या तीसरा पार्ट होगा, आप लोग वीडियो में देख लीजिएगा। तो हम लोग जो इस बोर्नियो टॉपिक में सीखने वाले हैं ये Hardware Solution के बारे में। Hardware Solution मतलब हमारे पास जो मोबाइल फोन आता है उस मोबाइल फोन में Hardware Solution कैसे उसको चेक किया जाता है, उस बोर्ड में आने वाली समस्याओं को कैसे चेक किया जाता है, इन सब चीजों के बारे में आज मैं आपको वीडियो देने वाला हूं। आज का वीडियो इतना हेल्पफुल है, जो नए लोग हैं ना उनके लिए तो समझ लीजिए इतना हेल्पफुल है कि अगर आज आपने वीडियो देख लिया ना तो मैं गारंटी के साथ में कहता हूँ आपको रिपेयरिंग ऐसे लगे जो रिपेयरिंग कुछ है ही नहीं, कुछ भी नहीं रिपेयरिंग, सिर्फ आपको सीखने की जरूरत है दोस्त। तो दोस्तों मेरा नाम राघवेंद्र और मैं E-TECH institute Kanpur से बात कर रहा हूँ, जहां पर आपको मोबाइल फोन और लैपटॉप ऐसे रिपेयरिंग के टेक्निकली कोर्स आपको सिखाए जाते हैं। यहाँ पर हम लोग बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग देते हैं। सभी मोबाइल फोन को हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों तरीके से रिपेयर करने का तरीका सिखाते हैं। बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग देते हैं। दोस्तों आप आएंगे तो इस बात का वादा है कि सीख करके जाएंगे। ये सारी वीडियो मैं आपको डेमो वीडियो देता हूं ताकि आप वीडियो के माध्यम से कुछ सीख सकें, थोड़ा बहुत सीख सकें और ये जानकारी ले सके कि हमको दोस्तों सीखना चाहिए कि नहीं सीखना चाहिए, यही सारी चीजों के बारे में। तो चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने Track Checking के ऊपर और हम लोग बोर्नियो स्कीमेटिक में Hardware Solution को सीखते हैं कि मोबाइल फोन में Hardware Solution को जो आता है उसको हम लोग कैसे पहचानते हैं। सबसे पहली बात क्या है, मैं आपको थोड़ा सा ये इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ Hardware Solution एक्चुअली है क्या चीज। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल सी बात है, मेरे पास कोई भी मोबाइल फोन आता है, उस मोबाइल फोन के अंदर प्रॉब्लम आती है। क्या प्रॉब्लम आती है? जैसे हमारे पास कोई कस्टमर मोबाइल फोन लेकर के आता है, उस मोबाइल फोन में चार्जिंग नहीं हो रही, चार्जिंग की समस्या आ रही है। हमारे पास कोई भी मोबाइल फोन आया, उसमें स्पीकर नहीं काम कर रहा है, रिंगर नहीं काम कर रहा है, उस मोबाइल फोन में माइक नहीं काम कर रहा है। हमारे पास कोई भी मोबाइल फोन आया, उस मोबाइल फोन में हमका ऑन ऑफ का लाइन चेक करना है। हमारे पास कोई भी मोबाइल फोन आया, उस मोबाइल फोन में हमको हैंड फ्री का लाइन चेक करना है। मोबाइल फोन में हेडफोन का सिंबल बंद करके आता है, जिससे मोबाइल फोन में स्पीकर, रिंगर, माइक काम करना बंद कर देता है, हेडफोन का सिंबल बंद करके आता है। यदि हमारे पास कोई मोबाइल फोन आता है, उसमें वॉल्यूम का लाइन काम करना बंद कर देता है। यदि आपके पास कोई भी मोबाइल फोन आता है, उस मोबाइल फोन में सिम का लाइन चेक करना है, सिम के ट्रैक चेक करना है, सिम के कनेक्टिविटी को चेक करना है। यदि आपके पास कोई भी मोबाइल फोन आता है, उस मोबाइल फोन में से नेटवर्क चेक करना है, नेटवर्क के लाइन को रिपेयर करना है, मतलब नेटवर्क को चेक करना है। यदि आपके पास कोई भी मोबाइल फोन आता है, उसमें से कैमरा चेक करना है। यदि आपके पास कोई भी मोबाइल फोन आता है, उस मोबाइल फोन में डिस्प्ले चेक करना है, मतलब उसमें ग्राफिक का लाइन चेक करना है, या उसमें से लाइट का प्रॉब्लम चेक करना है। इस तरीके से मोबाइल फोन में ये जो प्रॉब्लम्स आते हैं, ये हमारे मोबाइल फोन में बहुत सारी अनगिनत प्रॉब्लम आती है। तो अनगिनत प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए दोस्तों आज मैं आपको तरीका बताने वाला हूं कि हार्डवेयर सोल्यूशन के माध्यम से आप कैसे मोबाइल फोन को रिपेयर कर सकते हैं, कैसे मोबाइल फोन में लाइनों को देख सकते हैं। क्योंकि रिपेयरिंग करने का मतलब क्या होता है, जनरल सी बात है कि बहुत दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज मेरे पास बहुत सारे ऐसे बच्चे सीखने आते हैं जो ऑलरेडी पहले कहीं दुकान पर सीख रहे हैं या दुकान पर काम कर रहे हैं, उनको काम करते करते बहुत साल हो गया या उन लोगों ने ऐसी चीज को आज तक देखा ही नहीं। आज दोस्तों मैं जो आपको दिखाने वाला हूं, अगर आप ये वीडियो देख लेंगे तो वाकई में आपको इतना मजा आएगा जिसका जवाब नहीं। तो सबसे पहली बात, हम लोग जितने भी मोबाइल फोन के अंदर जो सर्किट्स होते हैं वो सारे सर्किट को हम लोग कैसे चेक करते हैं, ये आने वाली समस्याओं को जो मोबाइल फोन के अंदर बेसिक प्रॉब्लम्स हैं जो मोबाइल फोन में आ रही है, लेकिन हम लोग इसलिए नहीं ठीक कर पाते हैं क्योंकि हमको, जैसे मेरे पास ये मोबाइल फोन आया, एग्जाम्पल सी बात है, ये मोबाइल फोन आया, इस मोबाइल फोन में हम लोग ये नहीं समझ पाते कि भाई चार्जिंग की लाइन कहाँ पर आएगी, कहाँ से कहाँ, कौन कौन सा कंपोनेंट लगा है, किससे होते होते जाएगी। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, गूगल करते हैं। क्या करते हैं, गूगल करते हैं। गूगल में हमने सर्च किया, जैसे दोस्तों आप लोगों ने जनरल सी बात है, गूगल पे आपने सर्च किया कि Nokia C one charging solution charging way, तो उसमें क्या होता है, वो बोर्ड में फोटो खोल देता है। क्या खोल देता है, फोटो। कैसे, मैं आपको दिखाता हूं। ऐसे मोबाइल फोन लिया आपने, गूगल खोला, जनरल सा काम सब लोग ये करते हैं, ऐसी बात नहीं है। मैं क्योंकि मुझे इतना साल काम करते करते हो गया, मैं सभी चीजों को जानता हूं और किस तरीके से लोग काम कर रहे हैं इस चीज को भी समझता हूं और आपको कैसे सिखाना उसका तरीका भी मैं समझता हूं। तो हम लोग सबसे पहली बात यहाँ पर हम लोग समझेंगे कि जैसे मेरे पास नोकिया मोबाइल फोन आ गया, एग्जाम्पल सी बात है, Nokia C one और हमने डाला चार्जिंग वे। तो चार्जिंग वे का मतलब होता है इसमें से मोबाइल फोन की कुछ फोटो खुल जाती हैं, उस फोटो के माध्यम से ये खुल जाता है, भाई ये लाइन यहाँ से आ जा रहा है, देखिए ऐसा फोटो खुल गया। आप लोगों को दोस्तों दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है? अगर नहीं दिखाई दे रहा तो आप लोग अपने मोबाइल फोन में गूगल पर सर्च करते हैं कि जैसे <coughs> ये मोबाइल फोन है, ये चार्जिंग कनेक्टर है, इस चार्जिंग कनेक्टर में अगर आप देख रहे होंगे तो ये पिन तुम्हारी माइनस है, ये प्लस है, प्लस की लाइन यहाँ पर जाएगा, इस कंपोनेंट पे जाएगा, इस कंपोनेंट पे जाएगा, इस पे जाएगा, इससे होते हुए आईसी की पिन पे पहुंच गया। फिर आई यहाँ से निकलेगा एल वी आर पे, एल वी आर के बाद we bat यानी बैटरी कनेक्टर पे चला जाएगा और आपके मोबाइल फोन में चार्जिंग होना चालू हो जाएगा। तो तुमको ये समझ में आता है भाई यहाँ से लेकर के हम यहाँ पर जंपर मार देंगे तो हमारे फोन में चार्जिंग ठीक हो जाएगा। अब आपने देख लिया, लेकिन अब इस सिमेटिक के माध्यम से आप लोग हार्डवेयर सॉल्यूशन में इतना अच्छा देखने वाले हैं जिसका जवाब नहीं। देखिए चलिए मैं आपको दिखाता हूँ क्या चीज देखने वाले हैं, पहली बात तो वो दिखाता हूँ। इसके लिए हम लोग चलते हैं अपने स्क्रीन पर और कैमरे से मैं आपको वॉच कराता हूं एक एक करके सारी चीजों के बारे में। जैसे ये मेरे पास मोबाइल फोन है, इस मोबाइल फोन में चार्जिंग नहीं हो रहा है। क्या नहीं हो रहा? चार्जिंग नहीं हो रहा। तो चार्जिंग के लिए ये हमारा यू आई पत्ता लगा है। क्या लगा हुआ है? यू आई पत्ता लगा हुआ है। ये M I three S prime का बोर्ड है। मैं आपको इस बोर्ड को इसमें हार्डवेयर में खोल के भी दिखाऊंगा, आप खुद समझ जाएंगे। जैसे मोबाइल फोन में चार्जिंग नहीं हो रहा है तो चार्जिंग ना होने पर इसमें पत्ता लगा देंगे, यहाँ से सप्लाई आएगा, यहाँ सप्लाई यहाँ पर गोले पे चला जाएगा, इस गोले को वी बस बोलते हैं, वी बस के बाद सप्लाई आगे जाएगा और ये आपका यहाँ पर एक छोटा सा डायोड लगा है, हट गया या नहीं भी लगा होता है। उसके बाद सप्लाई यहाँ से निकलने के बाद फिर सप्लाई कहाँ पर चली जाएगी? चार्जिंग आईसी के अंदर जाएगी। कहाँ पर? अगर आप देखेंगे तो ये आपके मोबाइल फोन में चार्जिंग आईसी लगी है, तो वो करंट जो है वो यहाँ पर इन हो जाएगा, इसका ये हिस्सा ग्राउंड होगा, यहाँ पर पाँच वोल्ट करंट आएगा। जब ये पाँच वोल्ट करंट आ जाएगा तो चार्जिंग आईसी अपने अंदर से करंट निकालेगी, कैपेसिटर के माध्यम से बैटरी कनेक्टर में जाएगा जिसको we bat बोलते हैं, और यहाँ पर प्लस की सप्लाई आ जाएगी और इसका ये सप्लाई क्या होगा? माइनस होगा, ग्राउंड होगा। उसके बाद यहाँ पर इसके माध्यम से यहाँ पर वी पी एच सप्लाई निकलेगी, ये कॉइल लगी है जिसको वी पी एच सप्लाई से आपका पूरा मोबाइल फोन चलेगा, सारी चीजें। तो ये आपके मोबाइल फोन में इस तरीके से चार्जिंग का सर्किट होता है। लेकिन अब इस चीज को दोस्तों ये ऐसा सर्किट होता है, लेकिन जब हमारे पास बोर्ड आता है तो बोर्ड में हमको ऐसा दिखता है, हमको कुछ लाइनें समझ में थोड़ी ना आती हैं कौन सा लाइन कहाँ जा रहा है। लेकिन इस सिमेटिक के माध्यम से यही फायदा मिलता है कि आपको सभी मोबाइल फोन के अंदर के लाइनों के बारे में पता चलता है। देखिए कैसे पता चलता है, मैं आपको दिखाता हूँ। अब चलिए चलते हैं हम लोग अपने हार्डवेयर सॉल्यूशन के ऊपर, अपने टॉपिक को देखते हैं।
कौन से टॉपिक को देखते हैं? <laughs> इस टॉपिक को देखते हैं। इस टॉपिक को देखने के बाद ये जितने भी सारे मैंने आपको सॉल्यूशन बता रहे हैं, सारे सॉल्यूशन मैं आपको दिखाता हूं। दोस्तों ये सारी वीडियो मैं आपको इसलिए बना करके देता हूं ताकि आप बहुत सारी चीज़ों को सीख सकें और रिपेयरिंग के लिए आपके हाथ किसी के सामने नहीं फैलने चाहिए। आपके पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आए, आप उस मोबाइल फ़ोन को रिपेयर कर सको और इस वीडियो के माध्यम से कुछ ना कुछ नई नई चीज़ों के बारे में आप सीख सकें। तो सबसे पहली बात, हम लोग अपने इस बोर्नियो टूल को ओपन करते हैं। ये बोर्नियो सॉफ्टवेयर हमारा चालू होगा। हमने आपको पहले ही बताया था ये सॉफ्टवेयर टोटल सर्वर बेस है। इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि बोर्नियो सॉफ्टवेयर को हम लोग कैसे यूज करते हैं, कैसे लॉगिन करते हैं। ये देखिए, शायद टच कनेक्टेड नहीं है, यहाँ पर क्लिक किया, E-TECH institute Kanpur ऐसा लिख करके आता है। उसके बाद आप क्या करेंगे, लॉगिन करेंगे। चलिए मैं आपको टच का पिन लगा देता हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो और हम आपको अच्छे से सिखा पाएँ। ये हमने लॉगिन किया। जैसे हम लॉगिन करेंगे, लॉगिन करते ही हमारा सॉफ्टवेयर चालू हो जाएगा। जब हमारा सॉफ्टवेयर चालू हो जाएगा तो इस सॉफ्टवेयर को हम लोग क्या करेंगे, बड़ा किया, स्क्रीन पे, फुल स्क्रीन पे किया, ये सारा सॉफ्टवेयर खुल गया। मैंने पूरे सॉफ्टवेयर को यूज करने का तरीका मैंने आपको बताया था दोस्तों इससे पहले की वीडियो में। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसमें मोबाइल फ़ोन कंटेंट में जाएंगे। मोबाइल फ़ोन कंटेंट में जाने के बाद ये हमारे सारे कंटेंट ओपन हो रहे हैं। और जब कंटेंट ओपन हो जाएंगे, जितने भी मोबाइल फ़ोन है सारे mobile phone A to Z open हो रहे हैं।
तो ये हमारा देखिए हार्डवेयर सॉल्यूशन खुल गया। अब हार्डवेयर सॉल्यूशन को दोस्तों हम लोग कैसे रीड करेंगे, सबसे पहली बात देखिए यहाँ पर मोबाइल फोन में जाएंगे। जब आप मोबाइल फोन में आप क्लिक करेंगे तो ये खुल जाएगा। मोबाइल फोन में खुलने का मतलब होता है, जैसे मान लिया मेरे पास रेडमी का मोबाइल फोन आया। कौन सा मोबाइल फोन आया दोस्तों? रेडमी का। मैं रेडमी का उसी मोबाइल फोन का आपको खोल करके दिखाता हूं जो हमारे पास ये प्लेट है। जैसे मेरे पास बोर्ड है ना, इसी दोस्तों मैं आपको मोबाइल फोन को खोल के दिखाता हूं जिस मोबाइल फोन का बोर्ड है, ताकि मैं आपको उसका प्रैक्टिकल भी दिखा पाऊं। रेडमी का मोबाइल फोन का है ये, मेरे पास मोबाइल फोन है रेडमी थ्री एस प्राइम। कौन सा मोबाइल फोन है दोस्तों? Redmi three S prime. हम लोग रेडमी थ्री एस प्राइम पे चले गए। कहीं लिखा हुआ आ रहा है, अगर आपको दिख जाए तो आप हमें रोक दीजिएगा। ये लिखा रेडमी थ्री एस, चलिए रेडमी थ्री एस को खोल लिया। जब रेडमी थ्री एस खोलेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिख करके आता है डायोड हार्डवेयर सोल्यूशन सिमेटिक। इसके बारे में हम लोग बात सम, बाद में समझेंगे। पहले हम लोग हार्डवेयर सोल्यूशन हार्डवेयर सोल्यूशन आज हमारा दोस्तों जो टॉपिक होने वाला है वो हम लोग क्या कवर करने वाले हैं, हार्डवेयर सोल्यूशन। ठीक है, चलो हमने हार्डवेयर सोल्यूशन पे क्लिक किया। जैसे हार्डवेयर सोल्यूशन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर खुल गया। क्या खुल गया? आप कौन कौन से आप मोबाइल फोन के अंदर ट्रैक देख सकते हो, जैसे बैक कैमरा देख सकते हो, बैक कैमरा सेकंड देख सकते हो, charging data, component name, front camera, hand free, L C D, light, speaker, ringer, mic, network, on off volume, resistance value, SIM card, सब बोर्ड, मतलब नीचे का जो बोर्ड है ना उसको भी देख सकते हो, सब बोर्ड का पी डी एफ भी देख सकते हो, टच स्क्रीन देख सकते हो, वाईफाई देख सकते हो। और मोबाइल फोन में कौन सा प्रॉब्लम आता है? इतने ही तो प्रॉब्लम आते हैं। इतने प्रॉब्लम तो मोबाइल फोन में देख करके रिपेयर कर लो, उसके बाद बचा ही क्या, कुछ नहीं। अब देखो तो हम लोग क्या करेंगे, मोबाइल फोन में चार्जिंग डाटा पर जाएंगे। जब हम चार्जिंग डाटा पर जाएंगे तो चार्जिंग डाटा का देखिए यहाँ पर पी डी एफ खुल जाएगा। खुल गया दोस्तों पी डी एफ जी। इस पी डी एफ में सबसे पहली बात आप इस पी डी एफ को ऊपर करेंगे, रेडमी थ्री एस, वही बोर्ड आपके सामने रखा है, अभी मैं उसमें दिखाऊंगा तुमको, ठीक। रेडमी थ्री एस ये खुल गया, ये बोर्ड आगे का पीछे का, इसमें से देखो साफ चीजें लिखी होती हैं। क्या चीज लिखी होती है, थोड़ा सा आप जूम करेंगे, इसमें ये लिखा होता है, जैसे ये लिखा है U S B D M D P, D P D M का मतलब डाटा प्लस डाटा माइनस, मतलब यू एस बी का लाइन। ये लिखा battery connector, battery thermistor line दिया है। और इसमें से और भी किसी किसी में लिखा होता, फिलहाल इसमें जैसे नहीं लिखा होता, तो इसमें से एक और लाइन होती है जिसको हम लोग बोलते हैं वी बस लाइन। ये तुम्हारी चार्जिंग की पॉजिटिव लाइन होती है। दूसरी लाइन होती है we bat line, ये we bat line होती है, ये बैटरी कनेक्टर की पॉजिटिव लाइन होती है। क्या होती है दोस्तों? बैटरी कनेक्टर की पॉजिटिव लाइन होती है, चार्जिंग की पॉजिटिव लाइन होती है। ये तुम्हारा आईडी है, ये तुम्हारा थर्मिस्टर है, डाटा प्लस डाटा माइनस, ये सारा सब कुछ यहाँ पर तुम्हारा दिया हुआ है। हम लोग इसको क्लोज किया। अब हमको पहले चार्जिंग देखना है, तो चार्जिंग का मतलब होता है चार्जिंग की सप्लाई कहाँ कहाँ से जा रही है, तो हमको वी बस लाइन देखना है। ये देखें, ये आपके पास बोर्ड आया, ये तुम्हारा you I connector है। सर बच्चों को वहां तक दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा सबको? तो देखो यहाँ पर तुम्हारा ये you I connector है। You I connector में जब आप सप्लाई लगा दोगे तो पहले पाँच वोल्ट करंट यहाँ पर आएगा, पाँच वोल्ट करंट यहाँ पर आने के बाद आगे जाएगा, आगे जाने के बाद आपका छोटा सा डायोड लगा हुआ है। दोस्तों ये हमारे पास चार्जिंग का तो वही है, लेकिन अब मुझे लगता है कि हम लोग गलत बोर्ड पे हैं। और ये मेरे पास रेडमी का फोर एक्स है। दोस्तों ये मेरे पास जो बोर्ड है रेडमी का फोर ए बोर्ड है, तो हम लोग गलत बोर्ड पे थे, क्योंकि जो बोर्ड आपके पास मोबाइल फोन आएगा उसी मोबाइल फोन का आपको देखना है, वरना थोड़ा इधर उधर हो जाएगा। तरीका सबका वही होता है, थोड़ा इधर उधर हो जाएगा। अब हम आपको जो बोर्ड है उसी बोर्ड में दिखाने के लिए इसी मैंने आपको खोला हुआ है। यहाँ पर देखिए वही D P D M battery connector I D thermistor लिखा हुआ है। आप इसको जूम करेंगे इमेज को, इमेज को जूम करने के बाद सबसे पहली बात आपका जो you I connector लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है? U I connector. U I connector में जब आप देखेंगे यहाँ पर पांच वोल्ट सप्लाई आएगा, पांच वोल्ट सप्लाई यहाँ पर आने के बाद इस पॉइंट पे जाएगा, इस टिप्स पे। किस पे जाएगा? टिप्स पे। टिप्स का मतलब होता है, इसको बोलते हैं वी बस का पॉइंट। क्या बोलते हैं? तो जब पांच वोल्ट करंट इस पे आ जाएगा, देखो ये लाइन दिखा रहा है भाई, ये तुम्हारा लाइन जो है ये वी बस का लाइन है। किसका लाइन है? वी बस का लाइन है। आप अगर गौर से देखेंगे देखो इसमें लिखा वी बस इन लिखा है। ये पांच वोल्ट करंट यहाँ पर जाएगा, रेड कलर लाइन है, पहले कैपेसिटर पर पहुंचेगा, कैपेसिटर के बाद आईसी के अंदर घुस जाएगा, फिर आईसी से यहाँ से निकलेगा, कॉइल लगा है जिसको हम लोग बोलते हैं वीपीएच वोल्टेज निकलेंगे, फिर यहाँ से वोल्टेज निकलेंगे और इस कैपेसिटर और डायोड से होते हुए बैटरी कनेक्टर के प्लस में चले जाएंगे। ये तुम्हारा चार्जिंग का लाइन है। किसका लाइन है दोस्तों? चार्जिंग का लाइन है। ये आपको दिख गया नहीं दिख गया? अब देखिए मैं इसी तरीके से मैं आपको बोर्ड में भी दिखाऊंगा, प्लेट में भी दिखाऊंगा, ऐसे बना करके दिखाऊंगा आपको, ठीक। अब मान लिया मेरे पास यही मोबाइल फोन आया और इस मोबाइल फोन का हमको देखना है speaker ringer mic, on off switch का लाइन देखना है, छोटी सी लाइन।
ऑन ऑफ का खोल दिया, देखिए ऑन ऑफ स्विच में देखेंगे इसमें लिखा है पावर ऑन, येलो कलर का लाइन है, power on N reset minus up plus और पावर का लाइन, ये येलो कलर का पावर का लाइन है। तो आपको दिखाने के लिए भाई बड़ा जूम करना पड़ता है। अब इतना मेहनत कर रहे हैं तुमको सिखाने के लिए, भाई चैनल वैनल को सब सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको और भी वीडियो मिलती रहे, वीडियो को शेयर भी करते रहो, ताकि हम लोग अगर आपको सिखाने में इतना मदद करें तो आप भी हमारी जाने अनजाने में कहीं ना कहीं मदद करें। देखिए ये हमारा ऑन ऑफ स्विच का पत्ता लगा हुआ है। ऑन ऑफ स्विच के पत्ते में यहाँ पर पिन नंबर ये माइनस है, ये प्लस सप्लाई है। ये प्लस सप्लाई पहले डायोड पे जा रही है, डायोड के बाद इस टिप्स पे जा रही है, टिप्स के बाद सप्लाई आगे जाती है, आगे जाने के बाद ये सप्लाई कहाँ जा रही है, रजिस्टेंस होता है सीधे पावर आईसी के अंदर चली जा रही है। तो अगर मान लिया तुम्हारे मोबाइल फोन में ऑन ऑफ स्विच काम नहीं करेगा, तो ऑन ऑफ स्विच काम ना करने पर आप लोग क्या करेंगे, इसके लाइन में डायोड लगा है, ये रेजिस्टेंस लगा है, ये रेजिस्टेंस सीरीज में है, डायोड पैरेलल पोजीशन में लगा हुआ है। उसके बाद सप्लाई सीधे पावर आईसी के अंदर घुस गई, दिखाई नहीं दे रहे थे। तो जो चीज़ आप गूगल पे ढूंढते थे गूगल पे कुछ मिले ना मिले, लेकिन यहाँ पर दोस्त सब कुछ मिलेगा। एक एक करके जो भी मोबाइल फोन की लाइन होती है सारी लाइनों को देख सकते हैं और मोबाइल फोन के अंदर तक बिल्कुल डीप लेवल की रिपेयरिंग कर सकते हैं। <coughs> ये तो मैंने तुमको इसमें दिखाया है। अब इसी चीज को चलो चलते हैं हम लोग बोर्ड में देखते हैं। कैसा देखते हैं दोस्तों बोर्ड में, क्योंकि मेरे पास यही बोर्ड है, मैं इस बोर्ड को आपको कैमरे से वॉच कराता हूं। ये हमने लगा दिया कैमरा। कैमरे के बाद फिर हम लोगों ने यहाँ पर बोर्ड रखा रखा ना। इस बोर्ड में अगर आप देखेंगे तो ये जो सप्लाई तुम्हारा दिया हुआ है उसमें यही तो बता रहा था कि ये वाला जो पिन है, ये वाला पिन है, ये तुम्हारा वी बस से कनेक्ट है। वी बस का मतलब होता है यहाँ पर पाँच वोल्ट सप्लाई आएगी, उसके बाद यहाँ पर ये डायोड लगा हुआ है। अब इसके बाद सप्लाई चली जाएगी चार्जिंग आईसी के अंदर। कहाँ जाएगी दोस्तों? चार्जिंग आईसी के अंदर। चार्जिंग आईसी के अंदर कहाँ जाएगी? इसके लिए हमको बोर्ड को पलटाना पड़ेगा, मतलब उसका दूसरा हिस्सा दिखाना पड़ेगा। ये हमने बोर्ड को लिया और यूं पलटा दिया भाई। जैसे बोर्ड पलटा दिया तो हम लोग अपने चार्जिंग आईसी को उसी सर्किट पे आ गए। अब उसमें से जैसा आपने पहले देखा था, चाहो तो स्क्रीनशॉट लेकर के रख लेते पीछे जाकर के, तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर पांच वोल्ट करंट आ जाएगा। इसका ये वाला हिस्सा क्या है? माइनस है। ये पांच वोल्ट करंट इसके अंदर घुस जाएगा। जब पांच वोल्ट करंट इसके अंदर घुस जाएगा तो ये तुम्हारी चार्जिंग आईसी है। कौन सा आईसी है? चार्जिंग आईसी है। जब चार्जिंग आईसी पे पांच वोल्ट करंट आ जाएगा तो पांच वोल्ट करंट आने के बाद यहाँ से करंट निकलेगा, कैपेसिटर पे जाएगा, कैपेसिटर डायोड इन कैपेसिटर से होते हुए बैटरी कनेक्टर के प्लस पे चला जाएगा, वी बस के पॉइंट we bat पे चला जाएगा।
ये जो तुम्हारी लाइन थी इसको हम लोग बोलते हैं वी बस लाइन। उसके बाद ये तुम्हारी चार्जिंग I C, charging I C से सप्लाई निकलेगी, कैपेसिटर के माध्यम से कॉइल लगी है, कॉइल के माध्यम से ये वी पी एच लाइन निकलेगी। कौन सी लाइन निकलेगी दोस्तों? वी पी एच, वोल्टेज of phone. तो इस तरीके से आपके मोबाइल फोन में जो चार्जिंग का सर्किट दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर समझाया हुआ है, ये मैंने कैसे समझाया, मैंने उसी से देख करके समझाया हुआ है। अगर आपके पास कोई भी मोबाइल फोन आएगा तो आप इससे इस तरीके से देख करके सर्किट को आप रिपेयर कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से। अब देखिए इसी तरीके से दोस्तों मैंने ऑन ऑफ स्विच के बारे में, चलिए मैं ऑन ऑफ स्विच के लाइन पे चला जाता हूँ। ऑन ऑफ स्विच के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो ऑन ऑफ स्विच के जैक पर जाना पड़ेगा। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा ऑन ऑफ स्विच का पत्ता लगा हुआ है, लग रहा कि नहीं लग रहा? इस ऑन ऑफ स्विच में से अगर आप चाहें तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर ऑन ऑफ स्विच में अगर आप जब देख रहे हैं तो ये पिन आपका माइनस था, ये पिन प्लस था, ये प्लस पिन सप्लाई इस डायोड पे आया था, इस डायोड का ये वाला हिस्सा माइनस हो गया था। फिर डायोड के बाद सप्लाई आपकी इस रेजिस्टेंस पे आई थी, रेजिस्टेंस के माध्यम से आगे सप्लाई चली गई थी पावर आई सी के अंदर, और यही सप्लाई यहां से होते हुए तुम्हारे इस टिप्स पे भी आई। ये जो तुम्हारा जो टिप्स था ये तुम्हारा पावर ऑन का टिप्स था। कौन सा टिप्स था दोस्तों? पावर ऑन का। हो सकता है थोड़ा सा ना दिखाई दे, मैं थोड़ा सा लाइट में लाता हूँ इसको। अब दिखाई दे रहा है दोस्तों? हाँ। ये डायोड लगा है, डायोड का ये हिस्सा माइनस है, ये सप्लाई रेजिस्टेंस पर जाएगी, रेजिस्टेंस से सप्लाई आगे पावर आई सी के अंदर चली जाएगी। कहाँ पर जाएगी? पावर आई सी के अंदर। और यही जो सप्लाई है, यही सप्लाई यहाँ से होते हुए इस पे आ गई। ये तुम्हारा है पावर टिप्स। अगर आपका मोबाइल फोन मान लिया ऑन ऑफ स्विच का पत्ता खराब हो गया तो आप चिमटी लीजिए, चिमटे का एक हिस्सा ग्राउंड पर लगाइए और दूसरा यहाँ पर जैसे ही आप ऐसे आपस में दोनों को टच मारेंगे तो फट से आपका मोबाइल फोन चालू हो जाएगा। अगर ऑन ऑफ पत्ता खराब है तो ऑन ऑफ पत्ता को हटा दीजिए, आपका फोन चालू हो जाएगा। अब तुमको पता ना पावर टिप्स है, कैसे पता चला? उससे सर्किट से पता चला कि सर्किट के माध्यम से ये, अब इसमें तो कौन सा वॉल्यूम का लाइन है, कौन सा किसका लाइन है, ये सारी लाइनें इसमें से दिख जाती हैं। ऐसे आप मोबाइल फोन के अंदर जितनी भी सारी सप्लाई होती हैं वो सारी सप्लाई को इसके माध्यम से देख सकते हैं। देखिए आगे ये देखो लाइन तुमको दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा? पहले मैंने वो बताया था वो मेन बोर्ड में थे, अब तुरंत हम लोग सर्किट के अंदर चले गए। ये पावर टिप्स है, इसी पावर पे जा रहा है। ये तुम्हारा वॉल्यूम का लाइन है, ये तुम्हारा वॉल्यूम प्लस का लाइन है। कौन सा लाइन कहाँ जा रहा है? देखिए यहाँ से प्लस वाला लाइन निकला, ये कहाँ पर जा रहा है दोस्तों? सी पी यू के अंदर जा रहा है।
ये वॉल्यूम माइनस का लाइन है, रेजिस्टेंस डायोड के माध्यम से कहाँ पर जा रहा है, पावर आईसी के अंदर जा रहा है। कौन सा लाइन कहाँ जा रहा है, तो इसके बारे में हमको इतना डिटेल से पता चलता है कि हम लोग को मोबाइल फोन रिपेयरिंग लगता कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, बड़ा आसानी के साथ में हम लोग इससे रिपेयर कर सकते हैं। अच्छा, ये सर्किट जो होता है, जो नए लोग हैं उनके लिए बहुत हेल्पफुल है, इतना हेल्पफुल है। अब जैसे मान लिया तुमको स्पीकर रिंगर माइक का देखना है, तुमने क्लिक कर दिया, ये स्पीकर रिंगर माइक, ये देखिए आपके पास कोई फोन आया, उस मोबाइल फोन के अंदर स्पीकर रिंगर माइक की समस्या आएगी। किसकी समस्या आएगी? Speaker ringer. ये स्पीकर का दो टिप्स है ना, ये दोनों टिप्स अगर काम नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर दोनों लाइन को चेक करेंगे। दोनों लाइन में देखो डायोड लगा हुआ है, ये रेजिस्टेंस लगा है, रेजिस्टेंस के बाद सप्लाई कहाँ चली जाएगी, सीधे पावर आईसी के अंदर। देखिए दिखाई दे रहा है नहीं? इसका स्क्रीन शॉट ले लिया करो, फिर जब मैं उसको दिखाऊंगा तो उसमें से मैच कराना। देखो डायोड पे गया, ये डायोड तुम्हारा पैरेलल में लगा है, ये रेजिस्टेंस तुम्हारा सीरीज में लगा है, उसके बाद सप्लाई कहाँ चली गई, सीधे पावर आईसी के अंदर। अब पावर आईसी के कौन से पिन पे गई, अगल पे गई, बगल पे गई, बीच पे गई, कहाँ पे गई, देखो सब दिखा रहा है, है ना। दिखाई दिया कि नहीं दिखाई दिया? चलिए आगे चलते हैं। अब आगे कहाँ चलते हैं, आगे बोर्ड पे चलते हैं। ऐसे ये देखो, अब ये हमारा स्पीकर है, देखिए ये देखिए, ये स्पीकर का पॉइंट है। स्पीकर का पॉइंट में सबसे पहले सप्लाई यहाँ पर आएगी, डायोड पे जाएगी, दूसरी लाइन यहाँ से आएगी, वो इस डायोड पे जाएगी। ये डायोड का ये वाला हिस्सा माइनस है, ये वाला माइनस है, यहाँ सप्लाई आएगी, इस कैपेसिटर पर जाएगी, कैपेसिटर का ये हिस्सा माइनस है, इसका ये हिस्सा माइनस है, और ये सप्लाई इस पर चलेगी। इसके बाद रजिस्टेंस पर जाएगी, रजिस्टेंस तुम्हारे सीरीज में लगे हैं, और ये फिर सप्लाई जाएगी पावर आईसी के अंदर। ये लाइन हो गया। अगर मान लिया तुम्हारे मोबाइल फोन का लाइन खराब हो जाती है तो ये रजिस्टेंस अगर ब्रेक हो जाएगा तो Supply line टूट जाएगी, Supply line टूट जाएगी तो स्पीकर पर सप्लाई आना बंद हो जाएगा, जब स्पीकर पर सप्लाई आना बंद हो जाएगा तो स्पीकर काम करना बंद कर देगा। तो हमारे पास मोबाइल फोन जनरल सी बात आती है, अगर स्पीकर को चेक किया, स्पीकर बीप देता तो सही है, बीप नहीं देता तो खराब है, स्पीकर को बदल दीजिए, स्पीकर चेंज कर दिया। आप उसका लाइन चेक करते हैं, लाइन कैसे चेक करेंगे, मल्टीमीटर को बी पॉइंट पर सेट सेट करेंगे, रेड पिन को ग्राउंड पर रखेंगे, ब्लैक को जब यहाँ रखेंगे तो यहाँ पर चेक करने पर हमको तीन सौ से लेकर के छह सौ जी आर वैल्यू बताएगा। क्या बताएगा? तीन सौ से लेकर छह सौ जी आर वैल्यू बताता तो इसका मतलब लाइन सही है, तीन सौ से लेकर छह सौ जी आर वैल्यू नहीं बताता तो इसका मतलब लाइन हमारा गड़बड़ है। जब लाइन गड़बड़ होगा तो हमारे मोबाइल फोन में उसके लाइन क्या गड़बड़ होगा, उसके लाइन में जो कंपोनेंट कॉइल जो सीरीज वीरीज में लगे वो खराब हो जाती है, ब्रेक हो जाती हैं। अगर यहाँ पर बीप आना चालू हो जाएगा तो बीप आने का मतलब होता है इसके पैरेलल में जो डायोड लगा है वो शॉर्ट हो गया है, जिस कारण से आपके मोबाइल फोन में बीप आ रहा है। अब देखिए मैं मल्टीमीटर से तुमको जी आर वैल्यू को चेक करके भी दिखाता हूँ। जो बोर्ड है, हमने मल्टीमीटर लिया, मल्टीमीटर को हमने बी पॉइंट पर सेट किया। बी पॉइंट पर सेट करने के बाद कैसे चेक करेंगे, रेड पिन को ग्राउंड पर रखेंगे। कैसे चेक करेंगे दोस्तों, रेड पिन को ग्राउंड पर रखेंगे। देखिए मल्टीमीटर को मैंने यहाँ पर रख दिया, आप देख पा रहे हैं। देखिए थोड़ा सा कैमरे को घुमाइए, कैसे चेक करेंगे, यहाँ पर रेड पिन को ग्राउंड पर रखेंगे। कहाँ पर रखेंगे, ग्राउंड पर। ग्राउंड का मतलब होता है ये वाला एरिया ग्राउंड है, रख दिया ना। अब हमने इसके पॉइंट पे चेक किया तो यहाँ पर चेक करने पर वैल्यू आ रही, कितनी वैल्यू आ रही, तीन सौ छः सौ। वैल्यू दिखाई दे रही नहीं दिखाई दे रही? अगर नहीं दिखाई तो चलिए मैं लाइट लगा देता हूँ, मैंने अलग से आप लोगों के लिए लाइट लगवा रखा है। वैल्यू आ रही है, कितनी वैल्यू आ रही है, छः सौ उनतीस दिखाई दे रहा है ना सर, जूम करके दिखाइए थोड़ा सा। फिर उसके बाद हमने दो दूसरे पॉइंट में चेक किया तो यहाँ पर भी वैल्यू दिखाई दे रहा है, आ रहा है। इस पर चेक किया तो इस पर वैल्यू आ रहा है। वैल्यू आने के बाद हम लोग चेक करेंगे तो इस रजिस्टेंस तक देखना बीप देगा, दे रहा है, क्योंकि इसका कनेक्शन इस लाइन से है, है ना। अब ये दूसरे वाले से नहीं देगा, क्यों नहीं देगा, क्योंकि दूसरे वाले से ये नहीं है, दूसरे वाले से दूसरा ट्रैक है, ठीक है ना। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, मोबाइल फोन के अंदर लाइनों को इसके माध्यम से चेक कर पाते हैं। किसके माध्यम से चेक कर पाते हैं, ये लाइन दिख रही है, इसके माध्यम से चेक कर पाते हैं। देखिए वही चीज आपके सामने आ गई स्क्रीन पे, लाइनें पता चल गई। इसी तरीके से आप मोबाइल फोन के अंदर जितनी भी सारी सप्लाई लाइन है, सारी सप्लाई लाइनों को आसानी के साथ में चेक कर सकते हैं और सारी सप्लाई लाइनों को वन बाई वन करके आप पहचान सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में जो हमारा टॉपिक था, आज की वीडियो में हम लोगों ने समझा है कि Track Checking कि बोर्नियो के अंदर जितने भी मोबाइल फोन आते हैं, सारे मोबाइल फोन में हार्डवेयर सोल्यूशन के माध्यम से हम लोग कैसे ट्रैक को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर हम लोग मिलते हैं आगे वीडियो पर। एक एक करके ऐसे ही जितने भी सारे टॉपिक हैं, सारे टॉपिक के बारे में हम लोग आपको सिखाएंगे। और हमारा अभी मार्च से एक मार्च से नया बैच चालू होने वाला है। अगर आप चाहो ज्वाइन करना चाहे तो एक से लेकर पांच मार्च के बीच में, तो आप जितने भी नए स्टूडेंट हैं वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं।
उनको ज्वाइन करने के लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा। आप हमारा नीचे जो स्क्रीन पे दिया हुआ नंबर है six three nine one seven double one seven double one, six three nine one two double one two double one, इसमें से किसी नंबर पर फ़ोन करें और मोबाइल फ़ोन कोर्स के बारे में पहले सारी इन्फॉर्मेशन लें, सारी व्यवस्था, सारी सुविधा, आने जाने की सब चीज़ों के बारे में पता करें और मोबाइल फ़ोन में कोर्स में क्या क्या सारी चीज़ें सीखा जाएगा उसके बारे में जानकारी लें। अगर और भी आप फ्री हैं तो वीडियो कॉल करें, क्लास चलते हुए देखें, रनिंग क्लास देखें, किस तरीके से बच्चे सीख रहे हैं, कैसे आप आएंगे सीखेंगे, ये सारी चीज़ों के बारे में जानकारी लें, फिर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स को ज्वाइन करें। और मेरा इस बात का आपसे प्रॉमिस है, जब आप आएंगे तो दोस्तों सीख करके ही जाएंगे। Thank you.